Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. So आप ऑलरेडी जानते हैं कि हमने इलेक्ट्रोलिसिस स्टार्ट किया हुआ है और आज के लेक्चर के अंदर हम करने वाले हैं ELECTROLYSIS OF ACIDIFIED WATER। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। सो, जैसे आप जानते हैं कि आज हमने इलेक्ट्रोलिसिस करना है ACIDIFIED WATER का। तो सबसे पहले आपको बता देता हूं कि ACIDIFIED WATER का मतलब क्या होता है। जब भी हम बात करते हैं ACIDIFIED WATER का तो उसका मतलब होता है कि पानी के अंदर हमने डाइल्यूट H2SO4 का इस्तेमाल किया है। अब देखिए, सबसे बड़ा सवाल जो मन में आता है कि सर आपने डाइल्यूट H2SO4 का इस्तेमाल क्यों किया है? आप चाहें तो इसके अंदर नाइट्रिक एसिड भी यूज कर सकते थे, डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड का भी इस्तेमाल किया जा सकता था, बट इसका इस्तेमाल हमने क्यों किया है? तो इसका आंसर है क्योंकि ये आपका लेस वोलाटाइल है। ठीक है, क्या है? लेस वोलाटाइल। और जहां पे अगर आप बात करते हो नाइट्रिक एसिड की या आप बात करते हो that is dilute hydrochloric acid की, तो वो वोलेटाइल नेचर के होते हैं। अब देखिए, जब हम बात करते हैं वोलेटाइल नेचर के बारे में तो उसका मतलब क्या है कि वो जल्दी इवेपोरेट हो जाते हैं। ठीक है, तो अगर मैं dilute H2SO4 डालूंगा तो ये जल्दी इवेपोरेट नहीं होगा और ये अपना प्रॉपर काम करेगा पानी के अंदर। अब सवाल मन में ये आना चाहिए कि सर हमें इसके अंदर एसिड डालने की जरूरत ही क्या है। देखिए, जो हम यहाँ पे डाइल्यूट H2SO4 डालते हैं वो एज अ कैटलिस्ट की तरह यहाँ पे काम करता है। आप बोलेंगे कैटलिस्ट की तरह मतलब क्या है इसका? देखिए, बात यह है कि अगर मैं पानी को बहुत ध्यान से ऑब्जर्व करूं तो इसके अंदर जो पानी के मॉलिक्यूल्स हैं वो एक्चुअली में पोलर कोवलेंट कंपाउंड्स होते हैं। अब पोलर कोवलेंट कंपाउंड का मतलब क्या है? देखिए, अगर मैं किसी भी मॉलिक्यूल को ध्यान से देखूं तो ये कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगा, राइट। इसके अंदर एक ऑक्सीजन और दो हाइड्रोजन के एटम्स होते हैं। बात सिर्फ इतनी है कि जो ऑक्सीजन है वो आपका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होने की वजह से ये जो पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं इनके इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेता है। इलेक्ट्रॉन शिफ्ट करके चले जाते हैं ऑक्सीजन की तरफ, जिसकी वजह से ऑक्सीजन के ऊपर आ जाता है स्लाइटली नेगेटिव चार्ज और हाइड्रोजन के ऊपर आ जाता है स्लाइटली पॉजिटिव चार्ज। अब बात सिर्फ ये है कि क्योंकि इसके एक एंड पे पॉजिटिव और एक एंड पे नेगेटिव है, इसलिए उसको हम बोलते हैं पोलर कोवलेंट कंपाउंड। मतलब इनमें दो पोल्स हैं, एक पॉजिटिव का और एक नेगेटिव का। अब अगर आप इलेक्ट्रोलिसिस करना चाहते हो तो आप चाहोगे कि मेरे पानी के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो ब्रेक डाउन होके आयंस में बन सके। तो बेसिकली अगर मैं H2O की बात करता हूं और उसको आयनाइज करने की बात करूंगा तो इसमें H पॉजिटिव एंड साथ में OH नेगेटिव आयन बनना चाहिए। But H positive and OH negative ion को बनाने के लिए हमें एक कैटलिस्ट की जरूरत पड़ती है, मतलब हमें एक एक्सटर्नल एजेंट की जरूरत पड़ती है जिससे हम इसको आसानी से आयनाइज कर सकें, और उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं डाइल्यूट H2SO4।
Dilute H2SO4 actually इन दोनों के बीच का जो बॉन्ड है उसको थोड़ा वीकन कर देता है और इनको टूट कर आयंस में बनना उतना ही आसान हो जाता है, इसलिए हमें चाहिए होता है डाइल्यूट H2SO4। हाँ, अगर आपके मन में फिर से वो सवाल आए तो मैं आपको उसका जवाब दे चुका हूं कि हम H2SO4 की जगह पे नाइट्रिक एसिड या हम डाइल्यूट, uh, हाइड्रोक्लोरिक एसिड का इस्तेमाल क्यों नहीं करते, क्योंकि जो हमारा डाइल्यूट H2SO4 है वो एक लेस वोलेटाइल एसिड है, मतलब जल्दी से इवेपोरेट नहीं करता मेरे सिस्टम के अंदर से या मेरे मिक्सचर से, तो इसलिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि ACIDIFIED WATER क्या है। एक बार जल्दी से देख लेते हैं। ACIDIFIED WATER का मतलब क्या हुआ, एक वाटर जिसमें एसिड डला हुआ है। कौन सा एसिड है, H2SO4 है। अब H2SO4 का इस्तेमाल ही क्यों करते हैं apart from other two, because ये लेस वोलेटाइल है। अच्छा, H2SO4 का इस्तेमाल करना ही क्यों पड़ता है, क्योंकि ये मेरे, ये जो मेरे पानी के जो मॉलिक्यूल्स हैं जो कि है पोलर कोवलेंट कंपाउंड्स, उनको तोड़कर आयंस में कन्वर्ट करने में हमारी हेल्प करता है और ये एज ए कैटलिस्ट की तरह काम करता है। इसको कैटलाइसिस भी बोला जाता है। ये एक्चुअली बहुत अच्छा एग्जांपल है कैटलाइस, लाइक, uh, कैटलाइट, कैटालाइसिस का, मतलब ये कि, अ, किस तरह से ये हेल्प कर रहा है किसी और पर्टिकुलर मॉलिक्यूल को ब्रेक डाउन होने के लिए इन, इन देयर पर्टिकुलर आयंस। ठीक है, सो I hope ये बात आप अच्छी तरह यहाँ पर समझ गए होंगे। बाकी ये आपके पास अपैरेटस है, अपैरेटस बहुत ही सिंपल है। देखिए सबसे पहले हमारे पास यहाँ पर डाला जाता है ACIDIFIED WATER, तो ये आएगा ACIDIFIED WATER क्या होता है मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। इसके बाद हमारे पास, अ, दो इन्वर्टेड ट्यूब्स हैं यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर जो भी गैसेस हमारी बनेंगी उसको इसके थ्रू हम बाहर की तरफ कलेक्ट कर सकते हैं। अच्छा, सबसे पहली बात यहाँ पे कि कौन सा इलेक्ट्रोड यूज किया जाता है, तो इसके लिए जो हम इलेक्ट्रोड का इस्तेमाल करते हैं वो हमारा है प्लैटिनम। तो प्लैटिनम आप अच्छी तरह जानते हो कि एक इनर्ट इलेक्ट्रोड होता है जो खुद कभी पार्टिसिपेट नहीं करेगा इलेक्ट्रोलिसिस के अंदर, इसलिए हम यहाँ पर प्लैटिनम का इस्तेमाल करते हैं। बाकी यही ACIDIFIED WATER इन दो कंटेनर्स के अंदर गया हुआ है। इसके एक साइड को मैं बैटरी के नेगेटिव से कनेक्ट कर दूंगा तो वो बन जाएगा हमारे पास कैथोड, और दूसरे को कनेक्ट कर दूंगा मैं अपने पॉजिटिव टर्मिनल के साथ तो बन जाएगा एनोड। और एट the end हमें क्या देखने को मिलता है कि कैथोड के साइड में हमें हाइड्रोजन गैस जो है वो कलेक्ट होती है, और एनोड की तरफ अगर मैं ध्यान से देखूं तो मुझे ऑक्सीजन वहां पे कलेक्ट होते हुए मिलता है। अब सवाल यह है कि ऐसा क्यों और किस वजह से होता है, तो स्टेप बाय स्टेप अब हम इसको स्टडी करेंगे। सो देखिए, बात सिर्फ ये है कि जब हम कभी भी ACIDIFIED WATER के आयंस के बारे में बात करते हैं तो देखिए ध्यान से समझना इस चीज को। पहली बात, अगर मैं पानी को, अ, यहां पर डिसोसिएट करूं, मतलब इसको तोड़ूं आयंस के अंदर, तो मेरे पास बनता है H positive ion साथ में OH नेगेटिव आयंस। उसी तरह अगर मैं जो इसमें सल्फ्यूरिक एसिड डला है, अगर मैं उसको आयनाइज करने की यहाँ पे बात करता हूं तो वो बनेगा H positive और साथ में S O, अ, फोर टू नेगेटिव आयंस। तो अब सिंपल सी बात यहाँ पे क्या है, सिंपल सी बात यहाँ पे ये है कि चाहे आप इसके आयनाइजेशन की बात करो, चाहे इसकी आयनाइजेशन की बात करो, और अगर आप बात करो कि भाई इसमें पॉजिटिव आयन कौन सा है, तो सिर्फ इसमें H पॉजिटिव आयन आपको मिलेगा, बट नेगेटिव के अंदर अभी भी चॉइसेस हैं OH नेगेटिव या SO4 2 नेगेटिव। इनके साथ क्या करना है वो मैं बाद में बताऊंगा, पहले हम यहां पर कैथोड की बात कर रहे हैं। सो कैथोड बेसिकली क्या होता है ये आप अच्छी तरह जानते हो। कैथोड जो है वो आपका नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रोड होता है। तो ये जो आपके H पॉजिटिव आयंस हैं, जब भी ये मेरे इस इलेक्ट्रोड के पास जाएंगे तो एक्चुअली में ये मेरे इस नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रोड से इलेक्ट्रॉन को ले लेगा और इलेक्ट्रॉन को लेकर हो जाएगा डिस्चार्ज। तो एक्चुअली में रिएक्शन क्या हो रही है ध्यान से देखेंगे तो मेरे पास बनेगा H पॉजिटिव और साथ में ये एक इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा, जिसकी वजह से ये बन जाएगा आपका H। अब प्रॉब्लम ये है कि हाइड्रोजन जो है वो हमें मॉलिक्यूल स्टेट के अंदर मिलता है। अब ये जो हाइड्रोजन है ये अपने ही एक और हाइड्रोजन से मिलकर बन जाएगा H2। तो देखो मोटी मोटी बात यहां पे सिर्फ इतनी है कि इस पर्टिकुलर कंडीशन के लिए अगर आप ध्यान से देखो तो मेरे को दो इलेक्ट्रॉन्स की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। मतलब ये कि अगर मेरे पास दो H पॉजिटिव आयंस हैं तो वो एक्चुअली में दो इलेक्ट्रॉन्स को लेंगे और जिससे वो फाइनली क्या बन जाएगा, H2 गैस जो है वो क्रिएट होगा एज ए मॉलिक्यूल। ये एक गैसियस स्टेट के अंदर आपको मिलता है और आप चाहें तो उसको कलेक्ट कर सकते हो। आई होप आपको ये बात अच्छी तरह समझ में आ गई होगी। चलिए अब आपको लेके चलता हूं कि एनोड के अंदर क्या होता है। अब हमें बात करनी है बेटा रिएक्शन एट एनोड की। जैसे आपने ऑलरेडी रिएक्शंस को देखा था, कौन से, जैसे कि H2O जो है वो आपका स्प्लिट होके बन गया था H positive and OH negative ion, और H2SO4 की अगर मैं बात करूं तो वो बन गया था आपका H पॉजिटिव साथ में SO4 2 नेगेटिव आयन। तो इस कंडीशन में आप देख सकते हो यहां पर दो नेगेटिव आयंस आपको मिलते हैं, पर सवाल यह है कि इन दोनों में से डिस्चार्ज कौन होगा। तो उसके लिए हमने ये सीरीज के बारे में स्टडी किया था। अब इस सीरीज के अंदर आप देख सकते हो कि ऊपर एट द टॉप आपको SO4 2 नेगेटिव आयन मिलता है और नीचे बॉटम में आपको OH नेगेटिव आयन मिलता है। और हमने इस टेबल को जब स्टडी किया था तब हमने ये देखा था कि जो, जो भी नेगेटिव आयन नीचे लाई करता है वो पहले डिस्चार्ज होता है, ठीक है। जो प्रेफरेंशियल हमने बात करी थी, प्रेफरेंशियल के, कि कौन सा पर्टिकुलर जो आयन है डिस्चार्ज होगा, कौन सा डिस्चार्ज नहीं होगा, उसके बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। तो आपको मैंने ये टेबल के बारे में बताया था। अब इस टेबल को अगर मैं ध्यान से देखूं तो SO4 2 नेगेटिव आयन टॉप पे है और सबसे नीचे OH नेगेटिव आयन है, तो जो नीचे होता है वो जल्दी पहले डिस्चार्ज होता है। अब देखिए होगा क्या, होगा ये कि जब OH नेगेटिव आयंस मेरे एनोड की तरफ जाता है, now what do you mean by anode, anode का मतलब एक ऐसा इलेक्ट्रोड जो कि पॉजिटिवली चार्ज है। तो एक्चुअली होगा क्या, होगा बस इतना कि जो OH नेगेटिव आयन है इस पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट हो जाएगा, और क्योंकि ये इसकी तरफ अट्रैक्ट हुआ है एट द एंड जब वो OH नेगेटिव आयन इससे टच करेगा तो ये अपना एक इलेक्ट्रॉन इसको दे देगा, जिसकी वजह से बन जाएगा आपका OH न्यूट्रल। मतलब ये कि OH नेगेटिव आयन जो है आपका ये एक्चुअली में एक इलेक्ट्रॉन को रिलीज करता है, माइनस इसलिए लिखा है, एज ए रिजल्ट ये OH बनाएगा। अब ये जो OH है अपने ही OH के साथ मिलके पानी और ऑक्सीजन को पैदा करता है। मतलब ये कि OH जब एक OH से मिलता है तो एज ए रिजल्ट ये बनाएगा H2O और साथ में एक ऑक्सीजन का एटम क्रिएट करेगा। अब बात यह है कि ऑक्सीजन जो है वो हमें as a molecule gaseous state के अंदर मिलता है, तो ये ऑक्सीजन अपने ही एक ऑक्सीजन से मिलकर दोबारा बनाएगा O2, और ये वही हमारी ऑक्सीजन है जो हमें फाइनली मिल रही है। तो देखिए बहुत सिंपल सा लॉजिक है, बहुत सिंपल सी चीजें हैं, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो समझ में आएगा। चलिए मैं आपको जल्दी से इसको थोड़ा सा रिवाइज भी करा देता हूं। देखिए अगर हम बात करते हैं अपने यहाँ पे कैथोड की, तो मैंने क्या कहा था, cathode is a negatively charge electrode. तो यहां पे जाएगा पॉजिटिव चार्ज आयन। तो यहां पर अगर आप ध्यान से देखो तो मेरे पास H पॉजिटिव आयन ही है, वो H पॉजिटिव आयन जाएगा मेरे नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड की तरफ, वहां से वो एक इलेक्ट्रॉन को लेगा और अपने आप को न्यूट्रलाइज कर लेगा। अब अकेला जो H है वो कभी भी आपका एग्जिस्ट नहीं करता, उसको अपने साथ एक और हाइड्रोजन के साथ कोवेलेंट बॉन्ड क्रिएट करके गैसियस स्टेट में एग्जिस्ट करना होता है, इसलिए वो एक और हाइड्रोजन से मिलकर बनेगा, हाइड्रोजन के एटम से मिलकर बनेगा H2 मॉलिक्यूल। तो ये तो कहानी होगी कैथोड की। लेकिन यही बात अगर मैं एनोड की करता हूं तो एनोड में मुझे क्या देखने को मिलता है कि हमारे पास SO4 2 नेगेटिव आयन है और साथ में OH नेगेटिव आयन है। अब ये दोनों के दोनों भागेंगे किसकी तरफ, वो भागेंगे मेरे पॉजिटिव इलेक्ट्रोड की तरफ। लेकिन पंगा ये है कि इन दोनों में से पहले डिस्चार्ज होने वाला है वो है OH नेगेटिव आयन, क्योंकि आप इस सीरीज को देख सकते हो और इस सीरीज के अंदर OH नेगेटिव आयन नीचे लाई करता है। बाकी OH जो है वो अपने ही OH से मिलकर पानी का मॉलिक्यूल क्रिएट करेगा, बट साथ में एक, एक कहते हैं अकेला एटम ऑक्सीजन का एग्जिस्ट करवाएगा। बट प्रॉब्लम यह है कि अकेला ऑक्सीजन आपका ज्यादा देर तक स्टेबल नहीं रह सकता। अपने आप को स्टेबिलिटी में लाने के लिए वो जल्दी से एक और ऑक्सीजन के साथ मिलकर O2 का गैस जो है वो क्रिएट करता है, और इसलिए आपको एनोड के अंदर ऑक्सीजन मिलती है। आई होप आपको एनोड और कैथोड की ये जो बातें हैं वो समझ में आ गई होंगी। देखिए अब हमें जो बात करनी है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट के बारे में। देखिए सबसे पहले आपको मैं एनोड और कैथोड की छोटी-छोटी जो कहानियां हैं उसको रिपीट करते हुए कुछ इंपॉर्टेंट बातें यहाँ पे बताना चाहता हूं, ठीक है। तो सबसे पहली बात हम करेंगे यहाँ पर कैथोड की, ठीक है, कैथोड की। अब देखिए बेटा प्लीज समझें इस बात को। अगर मैं ये पूरा एक यहाँ पर एक बीकर कंसिडर कर रहा हूं और ये है मेरा यहाँ पर कैथोड जो कि नेगेटिव चार्ज है, और ये है मेरा यहाँ पर एनोड जो कि पॉजिटिव चार्ज है। तो समझने वाली बात यह है कि इसके तरफ जाएगा H पॉजिटिव आयन और इसके तरफ जाता है SO4 2 negative ion and OH negative ion. अब प्लीज समझते रहना कि यहाँ पे क्या-क्या हो रहा है। तो पंगा तो इतना नहीं है, सिंपल सी बात यह है कि यहां पर जब मैं H पॉजिटिव आयन को इसकी, इसकी तरफ लेके जाता हूं और ये यहां से जब एक इलेक्ट्रॉन ले लेता है तो ये तो बेचारा अपना H2 बन के ऊपर इवेपोरेट होना शुरू हो गया। तो अगर आप ध्यान से देखो तो यहां पर मेरे जो सल्फ्यूरिक एसिड की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो यहाँ पर कम होनी शुरू हो गई। अब बोलेंगे सर कंसंट्रेशन कैसे कम हो रही है? देखो सिंपल सी बात है, आपके सल्फ्यूरिक एसिड को अगर मैं मतलब अगर तोड़ूं तो मुझे क्या मिलता है? मिलता है H positive plus S O four two negative. तो अगर ये दोनों प्रेजेंट है बराबर मात्रा के अंदर तो मतलब मेरे सल्फ्यूरिक एसिड की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो सेम है, वो कम नहीं हो रही। लेकिन अगर मैं कैथोड के पास यहाँ पे नजदीक में इसको देखूँ तो यहाँ पर जो H है वो तो कैथोड से मिलकर H पॉजिटिव आयन को न्यूट्रलाइज करता जा रहा है, और क्या बच रहा है? SO4 two negative ion. तो इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर SO4 two negative ion तो आपको मिलेगा नहीं, क्योंकि वो तो पॉजिटिव वाला खींच गया, और जो H पॉजिटिव है वो ये इलेक्ट्रॉन दे दे के न्यूट्रलाइज करी जा रहा है। तो ये एक ऐसा रीजन क्रिएट हो जाता है, ना तो यहाँ पे H पॉजिटिव आयन है और ना तो यहाँ पे SO4 two negative ions मिलते हैं, जिसकी वजह से इस पर्टिकुलर एरिया में जो हमारे डाइल्यूट H2SO4 की जो कॉन्सेंट्रेशन है, जो कॉन्सेंट्रेशन है आपकी, वो यहाँ पर डिक्रीज होनी शुरू हो जाती है। ठीक है, बात को समझना, बात को समझना, तब समझ में आएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्या हो रहा है, अब हम आते हैं इस OH नेगेटिव आयन की। अब प्रॉब्लम वाली बात सिर्फ इतनी है कि ये जो आपका H positive OH negative ion, I am not talking about OH negative ion, तो ये जो आपका OH नेगेटिव आयन है ये क्या कर रहा है, ये OH नेगेटिव आयन अपना एक इलेक्ट्रॉन इसको देकर यहाँ पे बन रहा है न्यूट्रलाइज। अब प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि जो पानी है आपका, ठीक है, अगर मैं पानी को ध्यान से देखूँ तो पानी टूटता है H positive and OH negative ion के अंदर। इसको मैं थोड़ा सा इस तरह बना देता हूं, प्लस OH नेगेटिव आयन के अंदर। तो पानी के H positive and OH negative ion में से जो OH नेगेटिव आयन है वो तो यहाँ पे जाके डिस्चार्ज हो गया। तो यार इससे जो मेरे एक आयनिक इक्विलिब्रियम है, आयनिक इक्विलिब्रियम का मतलब होता है कि जितने आपके अनचार्ज्ड मॉलिक्यूल्स हैं, और अनचार्ज नहीं, जितने आपके विदाउट डिसोसिएटेड आयंस हैं और जो डिसोसिएटेड आयंस हैं, इन दोनों की जो रेशियो है वो सेम रहनी चाहिए थ्रू आउट। ठीक है, तो अब मैं क्या देख रहा हूं कि पानी तो है बट जो OH नेगेटिव आयन है, मतलब पानी के मॉलिक्यूल्स तो हैं बट जो OH नेगेटिव आयंस हैं वो आपके खत्म होने शुरू हो जा रहे हैं इस पर्टिकुलर मतलब पॉजिटिव इलेक्ट्रोड की वजह से। ठीक है, H पॉजिटिव मेरा नेगेटिव में खत्म हो रहा है, OH नेगेटिव मेरा यहाँ पे खत्म हो रहा है, तो जिसकी वजह से यहाँ पे क्या होगा कि डेफिशिएंसी हो जाएगी OH नेगेटिव आयंस की। अब इस डेफिशिएंसी को पूरा करने के लिए हमारा जो पानी का पानी जो प्रेजेंट है वो पानी फिर से डिसोसिएट होगा H positive and OH negative ions के अंदर। अब, अब बात को समझना जो मैं बताने जा रहा हूं आपको। तो यहाँ पे मुझे क्या दिख रहा है कि जब मेरा पानी टूटा किसमें, H positive and OH negative के अंदर, तो OH नेगेटिव फिर चला गया इसकी तरफ, बट इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर, इस पर्टिकुलर रीजन के अंदर आप देख सकते हो कि मेरे पास H positive and SO4 two negative फिर से मिल रहे हैं। तो मतलब ये कि ये एक पर्टिकुलर ऐसा रीजन है अराउंड द एनोड जहाँ पर आपको H positive and SO4 two negative मिल रहा है। मतलब ये एक ऐसा रीजन है जहाँ पे H2SO4 की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो ज्यादा है।
ठीक है, तो मतलब ये हुआ कि ये कैथोड बेसिकली एक ऐसा रीजन है जिसके अराउंड अगर मैं देखूँगा तो मेरे सल्फ्यूरिक एसिड की कॉन्सेंट्रेशन कम हो रही है, लेकिन ये एक ऐसा रीजन है जहाँ पे मेरे H two S O four की कॉन्सेंट्रेशन जो है वो ज्यादा है। ठीक है, आई होप आपको में से कुछ को समझ आया होगा, कुछ को नहीं समझ आया होगा, तो एक बार जल्दी से मैं रिवाइज करता हूँ। देखिए हुआ क्या, सबसे पहले मेरे पास एक बीकर है, उस बीकर के अंदर मैंने एक पॉजिटिव चार्ज इलेक्ट्रोड और एक नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रोड को लिया। पॉजिटिव को एनोड, नेगेटिव को कैथोड कहते हैं। Now understand this thing. देखिए अगर आप अपने ACIDIFIED WATER के बारे में बात करते हो तो उसके अंदर आपको H two S O four split होता है H positive and S O four two negative के अंदर, और एच टू ओ स्प्लिट होता है H positive and O H negative ion के अंदर। अब हो क्या रहा है कि जितने भी आपके H पॉजिटिव आयन है वो नेगेटिव इलेक्ट्रोड की तरफ भाग रहे हैं। जब वो नेगेटिव इलेक्ट्रोड की तरफ भागते हैं तो वहाँ से इलेक्ट्रॉन को ले लेते हैं, इलेक्ट्रॉन को लेके बनते हैं न्यूट्रल, और न्यूट्रल से बनता है हाइड्रोजन का गैस, वो इवॉल्व हो रहा है। लेकिन उस पर्टिकुलर रीजन के अंदर देखो तो H पॉजिटिव आयंस है ही नहीं है, क्योंकि वो बार-बार उसको न्यूट्रल करता जा रहा है। और क्या है इसके अंदर सिर्फ रह जाता है S O four two negative, वो मेरा पॉजिटिव वाला खींच के ले जाता है। तो यहाँ पर एक ऐसा रीजन क्रिएट होता है जहाँ पे ना तो आपका S O four two negative है, ना तो आपके H पॉजिटिव आयंस हैं, जिसकी वजह से ये वो रीजन है जहाँ पर H two S O four की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो थोड़ी कम हो जाती है। लेकिन अगर आप यहाँ पे बात करते हो तो यहाँ पे S O four two negative तो ऑलरेडी अपने पास लाया हुआ है, क्योंकि ये नेगेटिवली चार्ज था और एनोड है पॉजिटिव चार्ज वाला। मुझे सिर्फ कमी थी H पॉजिटिव आयन की। तो हुआ क्या कि OH नेगेटिव आयन जो है वो अपने इलेक्ट्रॉन को देके न्यूट्रलाइज हो जा रहा है, ऑक्सीजन प्रोड्यूस करी जा रहा है। तो यहाँ से OH नेगेटिव की जो कॉन्सेंट्रेशन है, आयंस जो है वो कम होते जा रहे हैं। तो उ-, उस आयन के नंबर को मेंटेन करने के लिए मेरा H, जो एच टू ओ है वो टूट कर H positive and OH negative ion बनेगा। तो उनमें से जो OH नेगेटिव आयन है वो तो चला गया पॉजिटिव की तरफ, और जो ये जो H पॉजिटिव आयन है और ये SO2 नेगेटिव आयन जो इस रीजन में आपको मिल रहे हैं, उसकी वजह से यहाँ पर H2SO4 की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो ज्यादा हो जाती है। तो मतलब ये ऐसा रीजन है जहाँ पर यार ये H positive and SO4 2 negative ion ज्यादा है। हाँ ये बात सही है कि यहाँ से फिर H पॉजिटिव इधर की तरफ भागेगा, ये बात सच है, बट मोमेंटरली जब यहाँ पे H positive and OH नेगेटिव आपके टूट रहे हैं तो यहाँ पर आपके पास H पॉजिटिव और SO4 2 नेगेटिव होने की वजह से यहाँ पर सल्फ्यूरिक एसिड की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है और वहाँ पर सल्फ्यूरिक एसिड की कॉन्सेंट्रेशन तो वैसे ही कंपेरेटिवली हमेशा कम होगी, क्योंकि SO4 नेगेटिव तो वहाँ जाने वाला है नहीं है, वो यहीं पे ही आपको मिलेगा। क्लियर हो गया? हाँ, लेकिन अगर कोई मुझे ओवरऑल ऊपर से कुछ देखकर बोलेगा ना कि सर एक बार बताओ ओवरऑल अगर बात कर रहे हो तो क्या फर्क पड़ रहा है, मतलब एसिड जो एसिड डाला उसकी डिसोसिएशन हो रही है, तो मेरा आंसर होगा कि बिल्कुल भी नहीं हो रही। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो H2SO4 जो है उसके जो H पॉजिटिव आयंस हैं वो तो पानी के मॉलिक्यूल टूटने की वजह से वो फुलफिल हो ही रहे हैं, ठीक है। बाकी का जो H पॉजिटिव है और OH नेगेटिव आयंस है वो एक्चुअली में टूटकर मेरे दोनों इलेक्ट्रोड की तरफ जा रहे हैं और वहाँ पर ये अपने आप को न्यूट्रलाइज करके गैस में कन्वर्ट होकर इवेपोरेट हो रहे हैं। तो ओवरऑल अगर मैं देखूँ कि भाई कि ओवरऑल मेरे इस पूरे कंटेनर के जो एसिडिक कंटेंट है क्या उसमें कोई फर्क पड़ रहा है? तो आंसर है कि यार इसके एसिडिक कंटेंट में कोई फर्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि ना H पॉजिटिव, क्योंकि, क्योंकि, क्योंकि ये जो H पॉजिटिव और SO4 2 नेगेटिव आयंस की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो मेंटेन्ड हो रही है। H पॉजिटिव आयन जो है वो H2O जो टूट रहा है उससे उसको मिल रहा है, प्लस SO4 negative, SO4 2 नेगेटिव जो है वो बेचारा डिस्चार्ज हो नहीं रहा। तो इसके ओवरऑल अगर मैं ध्यान से देखूं ओवरऑल टोटल, तो इसके मेरे एसिडिक करेक्टर में कोई फर्क नहीं पड़ रहा, वो वही का वही रहेगा। जो फर्क पड़ रहा है वो मेरे H2O के मॉलिक्यूल्स के अंदर है, क्योंकि वो ब्रेकडाउन होके H पॉजिटिव एंड OH नेगेटिव आपका बनेगा। आई होप आपको ये बात अब अच्छी तरह समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो प्लीज रिमाइंड इट, अगर कोई पूछता है कि कैथोड की तरफ कंसंट्रेशन H2SO4 की ज्यादा है कम, तो आप कम बोलेंगे, एनोड में क्या है तो आप बोलेंगे ज्यादा होगा, ठीक है। क्यों होगा उसका मैं आपको अच्छे से अब रीजन बता चुका हूं, ठीक है। बाकी ओवरऑल एसिडिटी में कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि जो भी H पॉजिटिव आयन की कमी होती है वो पानी अपने मॉलिक्यूल तोड़कर H पॉजिटिव उसको दे देता है ताकि कॉन्सेंट्रेशन उतनी रहे, उसमें कोई फर्क ना पड़े। तो ओवरऑल कोई फर्क नहीं पड़ता, बट अगर उस स्पेसिफिक उस रीजन को चेक करूंगा तो वहां कम है, यहां पे ज्यादा है। आई होप यार ये तो समझ में आ गया होगा, अब ऐसे नहीं है ना, ये तो क्लियर हो गया होगा आपको, ठीक है। अब हम बात करेंगे बेटा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में, और वो पॉइंट ये है कि जो हाइड्रोजन पैदा होता है या प्रोड्यूस होता है और जो ऑक्सीजन प्रोड्यूस हो रही है उनकी वॉल्यूम की जब रेशियो निकालेगी तो वन इज टू टू हमें मिलती है। अब उसका रीजन क्या है, देखिए अगर रीजन को समझना है तो पहले तो कॉन्सेप्ट को समझना पड़ेगा, कॉन्सेप्ट से पहले ऑब्जर्वेशन देखते हैं। देखिए ये अगर आप ध्यान से देखो तो यहां पर इस वीडियो के थ्रू आप देख सकोगे कि कैसे हाइड्रोजन हमारे पास ज्यादा प्रोड्यूस हो रहा है एज कंपेयर टू ऑक्सीजन। तो इसके पीछे का जो मेन रहस्य है, मतलब क्या ना सीक्रेट कि ऐसा क्यों हो रहा है, वो मैं आपके साथ, अ, यहाँ पे डिस्कस करूंगा। बट पहले देखो समझो हो क्या रहा है। तो देखो यहाँ पे ऑलरेडी मार्किंग्स की हुई है, 1 2 3 4 करके मार्किंग, वहां पे भी मार्किंग्स आपकी की हुई है। तो इन मार्किंग्स को ध्यान से देखना and you will get to know that कि एग्जैक्टली यहाँ पे क्या हो रहा है। सो देखिए, तो सबसे पहले हमने जब इसमें से इलेक्ट्रिसिटी को पास किया तो देखिए हमारे जो गैसेस है वो बननी शुरू हो गई, और आप देख सकते हो कि ये वाला जो पॉइंट है इसमें कम गैस प्रोड्यूस हो रही है और उस वाले में ज्यादा गैस आपकी प्रोड्यूस हो रही है। देखो देख सकते हो आप। बाकी मैं थोड़ा सा इसको ना तेज और फास्ट फॉरवर्ड करके आपको ये समझा के जल्दी खत्म करता हूँ। ये देखिए यहाँ पे रोक देता हूं मैं, सिर्फ मैं यहाँ पे इसको रोकूंगा ताकि आप इसको समझ सकें। ये देखो यहाँ पे दो मार्किंग है, यहाँ पे सिंगल मार्क है, और आप देख सकते हो यहाँ पे कितना पानी का लेवल आपका आ चुका है, EACIDIFIED WATER का लेवल आ चुका है। तो इसका मतलब है यहाँ पर जो गैस आपकी इकट्ठी हुई है वो इस वाले से डबल है वॉल्यूम वाइज। एवोगैड्रोस ने भी तो कहा था कि अगर आप चाहो तो इसको एज ए वॉल्यूम भी स्टडी कर सकते हो। तो यहाँ पर जो हाइड्रोजन है वो डबल ऑफ वॉल्यूम है as compare to this one. Of course ये मेरा कैथोड है और ये मेरा एनोड है यहाँ पे। क्लियर क्लियर है ना यार? देखो पक्का क्लियर है, गुड। सो अब देखो बेटा सिंपल सी बात आपको जो मैंने बतानी थी वो मैं बता देता हूं, और वो ये है कि अगर आप इसको ध्यान से देख रहे हो तो हाई-, आगे कैथोड के अंदर आपको डबल वॉल्यूम जो है वो हाइड्रोजन का मिलता है, और जो, आ, एनोड है वहां पे आपको सिंगल, मतलब वन वॉल्यूम है तो वहां पे डबल वॉल्यूम आपको वहां पे मिलेगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि सर ऐसा होता है तो क्यों होता है? अब उसकी कहानी अगर जाननी है तो पहले ध्यान से मेरी बातों को समझना। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं एनोड की। तो जब मैं एनोड को ध्यान से यहाँ देखता हूँ तो मुझे क्या नजर आता है? मुझे नजर आता है कि एनोड मेरा पॉजिटिव चार्ज इलेक्ट्रोड है और इसकी तरफ OH नेगेटिव आयन जाएगा। जैसे वह जाएगा वहाँ पे आपको OH और बस एक इलेक्ट्रॉन को वो दे देगा। अब देखो हो क्या रहा है कि एक OH जो है, OH, एक OH आपका एक और OH से जब मिलता है तो उससे क्रिएट होता है आपका पानी का मॉलिक्यूल प्लस एक ऑक्सीजन का एटम। वो ऑक्सीजन फर्दर एक ऑक्सीजन से मिलेगी और तब जाके पानी बनेगा। बट वो फर्दर ऑक्सीजन बनाने के लिए क्या होगा, एक और आपके दो OH OH आपस में मिलेंगे, जिससे मेरे पास एक और पानी का मॉलिक्यूल बनेगा प्लस ऑक्सीजन बनेगा। चलो इनको ऐड कर देते हैं, इस इक्वेशन को ऐड करें तो अगर आप देखो ध्यान से OH plus OH will give you 2OH, right? 2OH plus ये OH और ये OH मिल गया 2OH gives what? H2O H2 give you 2 molecule of H2O plus O and O मिलके क्या बन रहा है आपका O2 बन रहा है। तो यार मेरे को क्या यहाँ पे दिख रहा है, प्लीज अब इस बात को समझना तब समझ में आएगा। तो मतलब ये हुआ कि अगर मुझे ऑक्सीजन का एक ओनली वन मॉलिक्यूल अगर क्रिएट करना, ऑक्सीजन का कितना, सिर्फ एक मॉलिक्यूल अगर मुझे क्रिएट करना है तो मुझे चार OH नेगेटिव आयंस चाहिए, है कि नहीं है? तो मतलब क्या हुआ, तो मतलब ये हुआ कि अगर मुझे वन ऑक्सीजन को क्रिएट करना है तो मुझे उसके लिए चार OH नेगेटिव आयंस चाहिए, और वो जो चार OH नेगेटिव आयंस हैं जब अपने में से आ, क्या नाम है, चार इलेक्ट्रॉन्स को देंगे तब बनेगा OH, चार OH प्लस चार इलेक्ट्रॉन्स। ये ऐसे ऐसे ठीक है, ये समझ में आएगा आपको। तो देखो चार OH नेगेटिव आयंस जब अपने में से चार इलेक्ट्रॉन को दे देंगे तब जाके एक ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल क्रिएट होता है। अब बात को समझते रहना। अब देखिए ये मेरा यहाँ पर हो गया बीकर, ठीक है, ये लीजिए, ये है आपके पास दैट इज कैथोड, ठीक है, ये क्या है मेरा यहाँ पे एनोड। तो अब देखो हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि एक ऑक्सीजन को क्रिएट करने के लिए एनोड को कितने इलेक्ट्रॉन लेने पड़ रहे हैं, इलेक्ट्रॉन को यहाँ पर चार इलेक्ट्रॉन्स लेने पड़ रहे हैं। अब देखो ये जो इसनो, इसको एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे मिले हैं, बैटरी का काम पता क्या होता है, प्लीज समझना मेरी बात को, इलेक्ट्रोड यहाँ पे बैटरी का काम पता क्या होता है कि जो ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे ले रहा है वो इलेक्ट्रॉन्स को इस कैथोड को दे दे, ताकि एक बैलेंस क्रिएट होता रहे। अदरवाइज क्या होगा, अगर आप ये सोचते हो ना कि सर ये चार इलेक्ट्रॉन ले लेगा, वो तो वहाँ से अपना एक ही इलेक्ट्रॉन देगा। अब एक नहीं दो इलेक्ट्रॉन, मैं बताता हूँ क्यों मैं बोल रहा हूँ आपको, देखो ध्यान से समझना कि H पॉजिटिव जो है जब मेरा इस कैथोड की तरफ जाता है तो वो एक्चुअली में क्या करता है, एक इलेक्ट्रॉन जो है वो रिसीव करता है जिससे H बनता है, वो H फिर एक H से मिलकर बनता है H2। तो कहने का मतलब क्या है कि मेरे दो H पॉजिटिव आयंस चाहिए होते हैं जिससे वो दो इलेक्ट्रॉन लेकर क्या बनेगा, H2 बनेगा, राइट। अब देखो समझना, ऑक्सीजन को बनाने के लिए OH कितने चाहिए थे, चार, इसको कितने इलेक्ट्रॉन्स देने पड़े, अपने चार इलेक्ट्रॉन्स देने पड़े, ठीक है। अब कैथोड कितने दे रहा है एक H2 को निकालने के लिए, आप कहेंगे दो इलेक्ट्रॉन, तो मतलब ये ले चार इलेक्ट्रॉन रहा है और दो इलेक्ट्रॉन दे रहा है, तो ये तो इम्बैलेंस नहीं हो गया। मतलब ये अगर ज्यादा इलेक्ट्रॉन ले रहा है तो इसका मतलब है मेरा जो सेल है वो चार्ज होने लग जाएगा। ऐसा नहीं होता, यही तो समझने वाली बात है। एक्चुअली में क्या होता है कि ये जो चार इलेक्ट्रॉन्स यहां से रिसीव कर रहा है, ये बैटरी उतनी ही चार इलेक्ट्रॉन्स को कैथोड को दे देगा। अब अगर आप इस बैलेंस को मेंटेन करना चाहते हो तो अगर दो इलेक्ट्रॉन से एक हाइड्रोजन क्रिएट हो रहा है तो अपने एक्स्ट्रा दो इलेक्ट्रॉन से डोंट यू थिंक कि एक हाइड्रोजन मॉलिक्यूल और क्रिएट होगा। तो इसका मतलब यह हुआ कि ऑक्सीजन जो है, एक ऑक्सीजन को बनाने के लिए जहां पे चार इलेक्ट्रॉन्स लग रहे थे, उनमें से दो इलेक्ट्रॉन्स तो आपके एक हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स को बनाने में लग जाता है, और दूसरा जो आपके दो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो फर्दर दो, अ, इलेक्ट्रॉन्स को देकर एक हाइड्रोजन और मॉलिक्यूल बनाने में हेल्प आपकी कर देता है। तो इन टोटल अगर आप ध्यान से देखें तो चार इलेक्ट्रॉन ये ले रहा है, चार इलेक्ट्रॉन वो दे रहा है, तो बैलेंस मेंटेन है। बट ये चार इलेक्ट्रॉन्स को लेकर एक ही ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल बनता है और इसको चार इलेक्ट्रॉन देकर दो हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल्स बनाने पड़ते हैं, जिस वजह से यहां पर जब हाइड्रोजन आपके पास आपको मिलता है उसका वॉल्यूम डबल होता है as compare to the volume of oxygen, और इसलिए मैंने आपको वीडियो में वो चीज आपको दिखाई थी। आई होप यार ये बात समझ में आ गई होगी, कोई बड़ी बात नहीं है, है ना, पक्का ना, गुड। तो बाकी एवोगैड्रोस के थ्रू हमने ये सब समझ लिया था कि अगर हम चाहें तो मॉलिक्यूल्स को वॉल्यूम से सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं, ठीक है। तो हमने क्या किया कि अगर मैं दो मॉलिक्यूल ले रहा हूं ELECTROLYSIS OF ACIDIFIED WATER की, ठीक है, यहां पे लिख देता हूं ELECTROLYSIS OF ACIDIFIED WATER के दो मॉलिक्यूल्स ले रहा हूं और उसमें इलेक्ट्रिक करंट पास करता हूं, मतलब इलेक्ट्रिक एनर्जी अगर इसमें से पास करता हूं तो इस कंडीशन के अंदर हमें क्या दिखता है कि दो हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल क्रिएट होते हैं, ठीक है, और सिर्फ एक ही मॉलिक्यूल आपके ऑक्सीजन का क्रिएट होता है। तो अगर आप ध्यान से इस चीज को देख रहे हो तो आपको ये बात अच्छे से समझ में आ जाएगी कि मैंने दो पानी के मॉलिक्यूल लिए, इलेक्ट्रिक एनर्जी को पास किया और क्यों अब यहां पर दो मॉलिक्यूल हाइड्रोजन के मिले हैं और एक मॉलिक्यूल आपका ऑक्सीजन का मिलता है। तो बाय वॉल्यूम देखें तो डबल वॉल्यूम हाइड्रोजन का होता है, ऑक्सीजन का सिंगल वॉल्यूम होता है। आई होप आपको ये जो टॉपिक है, ये जो बातें हैं अच्छी तरह समझ में आ गई होंगी, ठीक है। तो आज के लेक्चर के अंदर हमने ELECTROLYSIS OF ACIDIFIED WATER के बारे में डिस्कस किया है। आई होप आपको ये अच्छी तरह समझ में आ गया होगा कि एक्चुअली में क्या कुछ टेक प्लेस करता है इस इलेक्ट्रोलिसिस के अंदर। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो please like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.